हेलो गाइस, मैं Hardeep Singh from Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूँ। गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपके क्लास प्लस टू के जो सिलेबस में, Fine Arts के सिलेबस में ऐड हुआ है नया topic, that is elements of art, उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। क्लास प्लस वन के आपके Fine Arts के सिलेबस में ये पहले ही मौजूद था। तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए, जो कि हम इस वीडियो में आज जो टॉपिक्स कवर करने वाले हैं इसके वो है इंट्रोडक्शन पार्ट, Characteristics देखेंगे, एलिमेंट ऑफ आर्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, साथ में point के बारे में, line के बारे में, शेप एंड form के बारे में बात करेंगे, और बाकी के जो इसके चार पार्ट रहते हैं वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो गाइस शुरू करते हैं। जैसे कि इंट्रोडक्शन में देखते हैं, सबसे पहले ह्यूमन जो है वो उसको बात करने के लिए किसी ना किसी तरीके की लैंग्वेज की जरूरत जरूर होती है, है ना, क्योंकि अपने आइडियाज कम्युनिकेट करने हैं तो ऑब्वियस सी बात है। वो ही लैंग्वेज क्या है, वो है आर्ट, जिसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हम एलिमेंट्स बोलते हैं, प्रिंसिपल ऑफ आर्ट्स बोलते हैं। fundamental of art सबसे पहले क्या चीज है, देखो तीन चीजें होती हैं इसमें, लिम्स ऑफ आर्ट आते हैं आपके, Elements of Art आते हैं, प्रिंसिपल ऑफ आर्ट आते हैं। लिम्स ऑफ आर्ट की वीडियो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, अब जो हम कर रहे हैं वो है एलिमेंट ऑफ आर्ट, ठीक है ना। तो अभी देखते हैं कि उस पर सबसे पहले क्या-क्या चीजें आती हैं। इंट्रोडक्शन में इसके आता है जैसे कि एलिमेंट ऑफ आर्ट जो है वो एक बेसिक कंपोनेंट है आर्ट मेकिंग का। ये चीजों का ध्यान रखना पड़ता है जब आप कोई भी Painting बनाते हो या कोई आर्ट करते हो, तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। इट इज इम्पॉसिबल है कि भाई इनके बिना हम किसी भी, ये जो सेवन एलिमेंट्स हैं टोटल है ना, इसके बिना हम कोई भी मान लो कि कोई आर्ट वर्क को बहुत ज्यादा सुंदर नहीं बना सकते। कर तो सकते हैं, देखो आर्ट तो हर बंदा कर सकता है, कोई भी कर सकता है, कोई line भी कर रहा है तो भी वो आर्ट ही बोलते हैं हम लोग उसके, है ना। लेकिन इसमें ये सेवन एलिमेंट्स होते हैं वो आपको ढूँढने पड़ते हैं। ये स्टाइलिस्टिक फीचर्स हैं जिनमें बहुत सारी चीजें इंक्लूड होती हैं और एक आर्टिस्ट को ये कम्युनिकेट करना है, क्योंकि आपको जो देख, लोग देख रहे हैं ना आर्ट को, उसके साथ कम्युनिकेट करना है। ये एक बिल्डिंग ब्लॉक्स है, मतलब मान लो कि जैसे ईंटों से घर बनता है ना, तो ये एलिमेंट से आर्ट बनती है, ठीक है ना। तो एनी आर्ट वर्क बिगिन करने से पहले, स्केच करने से पहले या उसको शुरू करने से पहले, जैसे कि टूल जो है वो है पेन पेंसिल या फिर ब्रश जिसके साथ हम Painting करते हैं, तो साथ में ये सेवन एलिमेंट्स भी हैं। आर्टिस्ट को ये सारे के सारे अपने दिमाग में रखने पड़ते हैं। और सबसे पहले बेटा क्या चीज होती है ये हमको पता होना चाहिए, एक चीज होती है डॉट, है ना। जैसे कि ये देखो यहाँ पे भी लगाया हुआ है ना, मैं हजारों डॉट यहाँ पे लगा सकता हूँ। ये क्या है, ये सभी के सभी डॉट्स हैं, है ना, कहीं भी लगा दो, कोई भी लगा दो, ठीक है ना। तो ये शुरुआत है आर्ट की, line की, या फिर कोई भी फिगर बनाने के लिए सबसे पहला डॉट ही होता है। आपने देखा होता है छोटे-छोटे बच्चे भी जो है ना, वो भी डॉट से ही शुरू करते हैं। हम उसकी स्केचबुक में देखो कभी भी डॉट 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 लगे होते हैं ताकि बच्चे आपस में मिला के पूरी की फिगर बना लें। मतलब डॉट सबसे पावरफुल चीज है, ठीक है ना।
ये सारी एक्टिविटी जो है वो Elements of Art का प्ले है। तो यहाँ पे देखेंगे why element of art is important, ये जरूरी क्यों है? क्योंकि इनकी टेक्निक सीख कर कोई भी बंदा जो एक आर्टिस्ट है वो स्किलफुल हो जाता है, ठीक है ना। They not only help in the better learning of skill but also in appreciating art. क्योंकि जब आपको मान लो आप आर्ट क्रिटिक हो तो वहां पे भी आपको इस चीजों की जरूरत पड़ेगी। क्या आपने किस चीज को कितना अच्छा बनाया, कितना सुंदर बनाया है, कौन सी चीजें यूज की हैं, कौन सी चीजें यूज नहीं की, शेप एंड form कैसी है, बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है ना। सेवन एलिमेंट्स देखते हैं पहले कौन कौन से हैं हमारे टोटल, ठीक है ना। उसके बाद में उसके डिस्कस भी करेंगे। point है, line है, शेप एंड form है, कलर है, texture है, टोन है, स्पेस है। इस वीडियो में हम लोग करेंगे complete point, line, shape, form, ठीक है ना। इस तीन चीजों को हम आज कवर करेंगे। point शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने point आपको बताया, that is dot, ठीक है ना। और साथ ही में इसके Characteristics देखेंगे, जैसे कि सबसे पहला और सिंपलेस्ट एलिमेंट है डॉट। बहुत ही स्मॉल एग्जिस्टेंस है, लेकिन इसके बिना कोई भी आर्ट, इवन के वर्ड कैन नॉट स्टार्ट, कोई भी चीज हम बिना उसके स्टार्ट कर ही नहीं सकते, ठीक है ना। और बहुत सारे पॉइंट्स जब कंबाइन हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं, जैसे कि मान लो एक point था, दो point थे, तीन है, चार है, पांच है, छह है, सात है, है ना। तो ये जैसे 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 बढ़ते जाएंगे, ये क्या है, और भी ज्यादा इफेक्टिव होता जाएगा, है ना। तो ये एक पूरी की पूरी line बना लेते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। और इसका कोई पार्ट नहीं होता, इसकी कोई डायमेंशन नहीं होती, ठीक है। line के बारे में बात करते हैं। line डेफिनेशन सबसे पहले, line is a dot that went for a walk, जो कि अभी देखो line एक डॉट है, ठीक है ना, जो क्या है भाई, मॉर्निंग वॉक के लिए चल पड़ा है, अभी पता नहीं कहां पे जाके रुकेगा। ये पॉल क्ली कहता है, ये उसकी इंट्रोडक्शन है, ठीक है ना। ये बिगिनिंग ऑफ आर्ट है, ठीक है ना। line जो है वो एक ऐसा रास्ता तय करती है जहां पे दो पॉइंट्स को हम एक ये एक ये, इन दोनों को आपस में जोड़ दिया तो क्या बन गया, line बन गया। लेकिन इसकी स्टार्टिंग तो है लेकिन इसका एंड नहीं है, पता ही नहीं भाई कहां जाके खत्म होगी, सारी की सारी line ही चल रही है, ठीक है ना। वी पुट अ मार्क, हम एक मार्क लगाते हैं, उसके बाद ड्राइंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना, एक point से दूसरे point तक। It becomes a line drawing sketch which has a meaning, इसके, इसका एक मीनिंग होता है। अभी मैं मान लो भाई मैंने एक, आप छोटे बच्चे को एबीसी सिखाते हैं ना, तो ये एक point है, एक point ये लगा दिया, एक point ये लगा दिया, एक ये लगा दिया, एक ये लगा दिया, तो भाई ये क्या बन गया, ये लो ये ए बन गई, ठीक है ना। अभी मान लो ये point है, ये point है, ठीक है ना, तो हमने बोला बच्चे को इसको आपस में मिला दो, बच्चा तो ऐसे भी मिला देगा, लेकिन हम इसको बोलेंगे तो सी ना, ठीक है ना। तो उसके बाद एक form बननी शुरू होती है, ठीक है ना। इसका कोई ना कोई मीनिंग जरूर होता है, ऑब्वियस सी बात है। The line, इसके पास एक डायरेक्शन भी होती है, पोजीशंस भी होती है भाई, स्ट्रेट line है, कर्व्ड line है, उसके बारे में हम डिफाइन करेंगे अभी, ठीक है ना। तो ये क्या है, हमारी आईज जो है वे इसके साथ साथ चलती हैं, ठीक है ना।
ये हमें एक एक्शन बताती है, क्योंकि जो डॉट है वो एक जगह पे स्टिल है, लेकिन जो line है that is a moving part, जो कि लगातार कंटिन्यूस चलते जा रहा है, ठीक है ना। तो अभी Characteristics पढ़ेंगे हम, जो है Characteristics पढ़ेंगे सबसे पहले वो क्या है, अभी देखते हैं line के Characteristics. ये एक जो शेप बनती है line की हेल्प से बनती है। Line डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स को एक्सप्रेस करती है आर्ट में। ये हमें एक प्रोग्रेसिव मूवमेंट के बारे में बताती है, ठीक है ना। और इसको हम अपनी इंट्रिंसिक ब्यूटी, जो हमारी अंदर की ब्यूटी है, उसको भी शो कर सकते हैं हम, है ना। उसको भी एक सिंबल को शो कर सकते हैं। कोई direct the eyes over a given course, किसी मतलब किसी भी चीज को अपने आईज के साथ कंट्रोल कर सकते हैं। टाइप्स ऑफ line देखेंगे, डॉटेड है, डैश्ड है, थिक है, थिन है, वर्टिकल है, हॉरिजॉन्टल है, डायगोनल है, स्ट्रेट है, वेवी है, जिगजैग है, स्पाइरल है, रिदमिक है। देखो इतनी सारी लाइंस के तरीके हैं, है ना। अभी उनके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले डॉटेड और डैश line पढ़ते हैं। एक line जो कि एक सीरीज ऑफ डॉट, ये लो भाई ये सीरीज ऑफ डॉट है, है ना, तो बन गया, है ना। लेकिन डैश्ड क्या है, डैश्ड ये वाली line है, इसको हम डैश्ड बोलते हैं। They also convey a sense of uncertainty that can be useful as the children, है ना। जैसे कि चिल्ड्रन की, बच्चे की जो होती है ना, उसको कुछ भी सिखा दो वो सीख जाता है। line को कहीं भी ले जाओ वो चली जाती है, है ना। तो कहता है वी हैव अ प्लेड, हमने बच्चों में बचपन में हमने देखी है ना, बहुत सारी ड्राइंग्स की है। अगर आप आर्टिस्ट हो, अगर आप आर्ट के वो हो, अच्छा नॉलेज रखते हो, तो आपने ये किया होगा, हमने भी किया है। When we join the various dots तो हम line बनाते हैं और ड्राइंग को कंप्लीट करते हैं। Hidden outlines and hidden edges भी इसमें कंप्लीट होते हैं, ठीक है ना। जैसे कि देखो ये जो है हमारे पास डैश line है, ठीक है ना। डॉट line मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। आगे हमारे पास है थिक एंड थिन लाइंस, मोटी भी होती है पतली भी होती है भाई। Applying thick and thin lines technique जो है ये एक ऐसा तरीका है जिसके साथ आर्टिस्ट अपनी शेप को इन्हांस कर सकता है, उसकी ब्यूटी को, उसका डिजाइन बना सकता है, ऑब्जेक्ट बना सकता है। थिक लाइंस जो है वो विजिबल होती हैं, ठीक है ना, हमें भी पता ही है भाई, विजिबल एजेस होते हैं जहां पे, है ना, जहां पे ज्यादा शो करना होता है। जबकि थिन लाइंस जो है वो हैचिंग लाइंस होती हैं, imaginary lines of intersection etcetera, है ना। साथ ही में भी ये देखो, ये हमारे पास जो है ये हमारी है थिन line और ये हमारी है थिक line, ठीक है ना। वर्टिकल लाइंस होती हैं, जैसे कि भाई हम खड़े हैं, चल रहे हैं, तो वो क्या है, वर्टिकल line है, खड़े हैं तो ऑब्वियस सी बात है सीधे स्ट्रेट खड़े हैं, है ना। Travel up and down travel करती है, कैसे, ऐसे करती है भाई ट्रेवल ये, है ना, ऐसे ट्रेवल कर रही है ना, ऑब्वियस सी बात है। तो they are perpendicular to the horizontal lines, it leads the eye from the bottom to the top, है ना। बॉटम से लेके टॉप तक हमारी आई जो है यहां से लेके यहां तक जाती है, यहां से लेके यहां तक आती है, ठीक है ना। और एग्जाम्पल जैसे कि हम खड़े हैं, स्टैंडिंग कर रहे हैं, है ना, तो वर्टिकल पोजीशन में है, इसका वर्टिकल line ये देखो हमारे पास, ये हमारे पास लगी भी हुई है येलो कलर की। अभी हमारे पास एक है दैट इज हॉरिजॉन्टल line.
जैसे कि there are straight lines parallel to the horizon, है ना। हॉरिजन क्या होता है, मतलब कि कोई सीधा हमें दिखाई दे रहा है, that move from left to right, है ना, या राइट टू लेफ्ट भी बोल सकते हैं भाई, ठीक है ना। ऐसे मूव कर रहा है, ऐसे मूव कर रहा है, ठीक है ना, वो क्या है, वो स्ट्रेट line है, ठीक है ना, हॉरिजॉन्टल line है। व्हेन वी आर टायर्ड, जब हम थक जाते हैं भाई, सोने का मूड कर रहा है, सो गए, है ना, तो हम क्या अज्यूम करते हैं, horizontal position. It becomes horizontal line and gives an impression. अभी इसका देखो एक ये है कि भाई सो गए, कामनेस है, अपना माइंड शांत हो गया, कोई टेंशन नहीं है, है ना, डेप्थ दिखाई दे रही है, ये हमारी हॉरिजॉन्टल line हो गई। उसके बाद आती है डायगोनल line. ये हमें एक फीलिंग देती है मूवमेंट की, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट पोजीशन में है, मूवमेंट कर रहा है, तो उसको हम वर्टिकल line, ना तो ये वर्टिकल है ना ही ये हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल खड़ी है, हॉरिजॉन्टल लेटी हुई है, भाई ये तो मूवमेंट कर रही है, तो ये क्या है, डायगोनल line है। दीदर अबाउट टू, या तो ये गिर जाएगी या फिर ऑलरेडी मोशन में आके भाई भाग रही है, ठीक है ना। तो they are straight lines that slant in any direction except horizontal और वर्टिकल। जब ये यूज में होती है तो ये लैक ऑफ स्टेबिलिटी होती है, मतलब कि इसमें इतना ज्यादा ठहराव नहीं होता, खड़ी नहीं हो सकती भाई ये, ठीक है ना, मेरे जैसी है, भागती रहती है, भागती रहती है, ठीक है ना। तो जैसे कि ये वाली line है, देखो अब ऐसे डाल लो आप, ऐसे डाल लो, है ना, कोई भी आपकी मर्जी है, डायगोनल line है, ठीक है। आगे हमारे पास स्ट्रेट line है भाई, खड़ी है ये तो, है ना, खड़ी है। तो these lines provide structure to a composition, composition को कोई स्ट्रक्चर देती है, ठीक है ना, तो उसको हम स्ट्रेट line बताते हैं। These lines are by nature visually stable while still giving direction to a composition. देखो भाई, अभी कोई भी कैनवस है, आप कैनवस पे काम कर रहे हो, पेपर पे काम कर रहे हो, आप एक पेपर पे काम कर रहे हो जो कि ऐसे बना हुआ है, तो ये क्या है, ये आपके पूरी की पूरी पेपर शीट को जो है आपकी Painting आपने यहाँ पे कर दी और इसको बाउंड कर दिया इसने, ठीक है ना। स्ट्रेट लाइंस है ये, देखो ये स्ट्रेट line है, ये भी स्ट्रेट line है, ये भी है, ये भी है, ठीक है ना, स्ट्रेट लाइंस है। तो these are the lines that do not bend, ना तो ये बेंड करती है, ना वेव करती है, ना कर्व करती है, ठीक है ना, तो इसको हम स्ट्रेट line बोलते हैं। Curvy line and wavy lines, इसमें भी दो तरह की होती हैं, जैसे कि लाइंस जो बेंड भी होती हैं, अपनी डायरेक्शन भी चेंज करती हैं। कभी स्नेक को चलते हुए देखा है ना, वो वेवी लाइंस होती हैं, ठीक है ना। अभी देखो they can be simply wavy. अभी देखो कोई भी लड़की होती है, है ना, तो थोड़ी सी मोटी होती है, हम उसको बो, क्या बोलते हैं कि भाई ये तो कर्वी है। कर्वी क्यों है भाई? क्योंकि उसकी शेप बिल्कुल सीधी नहीं है, टेढ़ी मेढ़ी है, ठीक है ना। तो they can be simply wavy भी हो सकता है, they sensual quality as they remind us of a human body. देखो ह्यूमन बॉडी की बात आ गई ना, ठीक है ना। तो ह्यूमन बॉडी में अगर हम देखें ना, मेल तो ऐसे ही वैसे है, है ना, मैन तो कोई ज्यादा खूबसूरत नहीं होता, लेकिन फीमेल जो है ना, female body that is the beauty. अगर हम एंशिएंट स्क्रिप्चर्स में भी पढ़े ना तो that is the beauty. Human, human में सबसे ज्यादा फीमेल जो है वो ब्यूटीफुल होती है, ठीक है ना। जैसे कि ये देखो, ये हमारे पास कर्वी line आ रही है, ठीक है ना, ये हमें दिखाई दे रही है यहाँ पे।
Characteristics देखेंगे डायगोनल लाइंस के कैसे होते हैं, जैसे कि मान लो spiral three dimensional curve with one or more turns इसमें होते हैं, जैसे कि मान लो कि भाई ये ऐसी भी हो सकती है, ठीक है ना, ये ऐसी भी हो सकती है, ठीक है। तो assess create a sense of infinity, जो कि कभी भी खत्म नहीं हो सकती भाई, मूवमेंट है, चलती रहेगी, ठीक है ना, ग्रेसफुल है, ये देखो एस कर्व, एस बन गया, मूवमेंट है, है ना, पता ही नहीं कहाँ पे जाके खत्म होगा। Lines create a variety of visual effect and emotions, हम में भी बहुत सारे इमोशंस आते हैं भाई, ठीक है ना। अभी कोई लड़की है तो मैंने पहले भी बात की कर्वी line की, वो इमोशंस है, लड़की है, ठीक है ना। तो सांप है, ये ऐसे चल रहा है भाई, ये सांप है, ये देखो ये सांप बन गया, ठीक है ना। Some important effects are as follows, जैसे कि थिन line है sharpness and fineness, bold line emphasis draws attention towards itself, है ना, बोल्ड line अपनी तरफ खींचती है। अभी उसके साथ में वर्टिकल line जो है वो हाइट एस्पिरेशंस दिखाती है कि भाई एक डिग्निटी दिखाती है। अभी देखा ना फौजियों के आपने सीधे खड़े हुए, है ना, सावधान, ठीक है, स्ट्रेट खड़े हो, छाती बाहर होनी चाहिए, तो वो क्या है, वर्टिकल line है, क्या दिखा रही है, स्ट्रेंथ दिखा रही है, डिग्निटी दिखा रही है, मान सम्मान दिखा रही है, ठीक है ना। हॉरिजॉन्टल line क्या कर रही है, कामनेस दिखा रही है भाई, बैलेंस, पीस, रिपोज, है ना, ये चीजें दिखाई दे रही हैं हमें। साथ ही में डायगोनल line जो है वो एक सेंस ऑफ मूवमेंट दिखा रही है, आप रेस्टलेस हो, ठीक है ना, आपको पता है वह ना खड़े से खड़े सो सकते हैं, ना ही सो सकते हैं, तो ये क्या है, ये स्टिफनेस है, कंफ्यूजन दिखाई दे रही है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे दिखा देख लें, रेस्टलेस है, कोलोकल लाइंस जो है वो हमें क्या दिखा रही हैं, कंफ्यूजन है, स्टिफनेस है, क्लैशेस है, ये दिखा रही हैं, ठीक है ना। साथ ही में रेडिकल लाइंस जो है वो ग्रेस, अट्रैक्शन, रेडिकल लाइंस वो दिखाती है। स्पाइरल लाइंस पावर है, उसमें मिस्ट्री है, आपने वो देखा है ना, जैसे कि हमने चक्रव्यूह है ना, जिसमें मतलब कि अभिमन्यु गया था लेकिन बाहर नहीं आया, वो भी एक स्पाइरल था, वो भी एक चक्रव्यूह था। स्पाइरल line चक्रव्यूह है, ठीक है ना, एक मिस्ट्री है, पता नहीं भाई आगे क्या मिलेगा, भूल भुलैया है, पता ही नहीं क्या मिलेगा हमें, ठीक है ना। रिदमिक लाइंस, इसमें एक फ्लो होता है, साउंड होता है, है ना। जब हम म्यूजिक सुनते हैं ना, आप ध्यान देना कभी कभी ना, ये आजकल तो बहुत आ गए, एट डी म्यूजिक आ गया, थ्री डी म्यूजिक आ गया, देखना कभी कभी ना आपके एक कान में से आपने हेडफोन लगाए हुए हैं, एक कान में से आवाज इधर आ जा रही है, एक, एक कान में से उधर आ रही है, तो मतलब क्या है, आपकी आँखें भी उसी तरीके से, कभी ध्यान से देखना, आपकी आँखें भी मूव करेंगी साथ में, आपका माइंड भी मूव कर रहा है साथ में, है ना, क्योंकि कभी आवाज उधर से आ रही है, कभी उधर से आ रही है। रिदम है भाई, रिदम है, ठीक है ना, ताल है। अच्छा, अभी हमारे पास एक टॉपिक है that is form and space, ठीक है ना। form and shape जो है, कहता फुल फॉर्म इसकी हम देखेंगे, first organic revolution of matter, ठीक है ना। Form is a shape of volume और मास। ये मैंने बेटा आपको आ, वैसे तो ये कॉमन बातें हैं, लेकिन अगर आप ये चीजें नहीं लिखोगे जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाई हैं स्लाइड्स में, ये चीजें अगर आप नहीं लिखोगे तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, क्योंकि हर एक बंदा जो है वो मेरे जैसा सयाना नहीं होता, ठीक है, वो कभी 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 ऐसे भी होते हैं जो कि सीधे line टू line चलते हैं, ठीक है ना। एक बात याद रखना, एग्जामिनर बहुत तरीके के होते हैं जो line टू line चलते हैं, कुछ आपकी फीलिंग भी समझ आते हैं, लेकिन फीलिंग समझने वाले बहुत ही कम होते हैं, है ना। Form is a shape of volume और मास, साथ ही में form can be symmetrical और असिमेट्रिकल ऑर्गेनिक, दो तरह की हो सकती है, ठीक है ना।
साथ ही में सिमेट्रिकल कहता that is half is same as the other half, पहला हाफ जो है वो दूसरे हाफ के बिल्कुल सेम है। Both are identical to each other. For example sphere लगा लो, क्यूब लगा लो, बिल्कुल सेम ही है, ट्रायंगल लगा लो, स्क्वायर लगा लो, है ना, या फिर आप रेक्टेंगल लगा लो, है ना, ये सारे के सारे क्या है, ये सेम है भाई, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है क्योंकि सेम है, इधर भी सेम है। अभी ये है, ये क्या है, ये एक ट्रायंगल है, ये हाफ कर दिया, इधर भी सेम है, इधर भी सेम है, ठीक है ना। एक स्फीयर है, उधर भी सेम है, उधर भी सेम है, स्क्वायर है, उधर भी सेम है, उधर भी सेम है, ठीक है ना। असिमेट्रिकल ऑर्गेनिक क्या होता है, जो कि इक्वल नहीं होता, है ना। हो सकता है ये ऐसे है, ये ऐसे हो, कुछ भी हो सकता है, असिमेट्रिकल है, ठीक है ना। तो अभी क्या है, फॉर एग्जांपल जैसे कि पॉलीगन्स हो गए, है ना, पॉलीगन्स इक्वल नहीं होते, ठीक है ना, बहुत सारी और नेचुरल फॉर्म्स भी हैं, वो भी इक्वल नहीं होती। Forms can be free flowing, free है भाई, कहीं भी घूमो, फॉर्म्स कहीं भी घूम सकती है। आपने बहुत सारी पेंटिंग्स देखी होगी, कहीं में ना, कई पेंटिंग्स में ऐसे ही कर दिया गया है, वो क्या है, वो फॉर्म्स हैं, फ्री है ना, फ्री फ्लोइंग है, ठीक है। अभी हमारे पास एक और टॉपिक है, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं हम लोग, a circle is a shape and a sphere is a form. ये देखो, ये एक सर्कल है, ये बिल्कुल एक शेप है, जैस-, जैसे कि अभी मान लो ये टू डी है, ठीक है ना, लेकिन जो स्फीयर है वो क्या है, वो थ्री डी है। आपने ग्लोब देखा होगा ना, वो थ्री डी है, दैट इज अ form, लेकिन ये क्या है, ये एक शेप है। साथ ही में एक ट्रायंगल लेते हैं ना, ये देखो, ये ट्रायंगल जो है ये शेप है, लेकिन जो कोन है that is a form because it has a volume as well as mass. इसके पास वॉल्यूम भी है, मास भी है, इसमें वॉल्यूम और मास नहीं है, ठीक है ना। इंट्रोडक्शन, अभी एक और पार्ट देखते हैं। form कहता है एक स्ट्रक्चर है, ये एक सरफेस नहीं है। साथ ही में form थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट जिसमें हाइट भी है, विड्थ भी है, डेप्थ भी है, ठीक है ना, और ऑब्जेक्ट्स जिसमें क्यूब, स्फीयर, सिलेंडर सारा कुछ इन्वॉल्व है। It is often used when referring to a physical works of art like sculptures हो गए, मूर्तियां, है ना, ये इसके साथ कनेक्टेड है जो कि थ्री डायमेंशनल वर्क्स है। ऑल फॉर्म्स के पास डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स हैं, जैसे कि एक रेक्टेंगुलर शेप है, ये देखो हमें ये रेक्टेंगुलर दिखाई दे रहा है, एक इल्यूजन देता है किस चीज का, स्ट्रेंथ का, यूनिटी का, स्टेबिलिटी का, इस चीज का हमें इफेक्ट देता है। साथ ही में ट्रायंगुलर form है, वो क्या करती है, डेवलपमेंट दिखाती है, एक पीक दिखाती है, हाईएस्ट लेवल दिखाती है, ठीक है ना, कि हाँ भाई ऊपर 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 जा रहे हैं ना, ठीक है। अभी क्या है, अभी हम साथ में देखेंगे ओवल शेप है ना, ये ग्रेस, चार्मनेस हमें ये दिखाई दे रही है। आप बोलते हैं ना कई बार, यार ये लड़की का जो फेस है ना बहुत गोल गोल है, है ना, बहुत गोल गोल फेस है, मतलब सुंदर फेस है, ऑब्वियस सी बात है। सर्कुलर form है ना, ये एक सेंस ऑफ फुलनेस है। अभी जैसे कि हम लोग अब खाना खाते हैं ना, अपने कभी मोटे मोटे आदमी भी देखे हो-, होते होंगे, होंगे ना, जैसे कि उनका पेट फूला हुआ होता है, मतलब भरा हुआ है भाई, है ना, खाना पीना हो गया है। ये मोशन दिखाती है, फुलनेस दिखाती है, इक्वालिटी दिखाती है, कंप्लीटनेस दिखाती है, है ना, ये सारी चीजें हमें शो करती है।
ज्योमेट्रिक फॉर्म्स जैसे कि क्यूब हो गया, सिलेंडर हो गया, है ना, ऑर्गेनिक फॉर्म्स जैसे कि टमाटो हो गया, ऑरेंज हो गया। देखो चीजें तो सेम ही है, लेकिन उसकी ज्योमेट्रिक फॉर्म्स है वो ऑर्गेनिक फॉर्म्स हैं, जो नेचुरल फॉर्म्स हैं, ठीक है ना। साथ ही में अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग शेप, ये हमारा तीसरा एलिमेंट है, ठीक है ना। शेप ये टू डायमेंशनल होता है, पहले भी बताया, हाइट एंड विड्थ होती है, ज्योमेट्रिकल भी हो सकता है, नेचुरल ऑर्गेनिक भी हो सकता है। कोई भी इंडिविजुअल आर्ट शेप जो है वो फ्लैट होती है, ठीक है ना, थ्री डी नहीं होती है, ठीक है ना। इसको हम लाइंस के साथ, texture के साथ, colours के साथ के साथ बना सकते हैं, इसको शो कर सकते हैं, ठीक है ना। ज्योमेट्रिक शेप जैसे कि ट्राइंगल हो गया, सर्कल हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ओवल हो गया, ये सारे ज्योमेट्रिकल है। ऑर्गेनिक क्या है, फ्लावर है भाई, थ्री डी हो गया, ठीक है ना, तो ये ऑर्गेनिक है। तो गाइज अभी हमारी वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज लाइक बटन दबा दीजिए, और अगर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें एंड बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हर वीडियो आपके पास पूरे टाइम से पहुंचती रहे। थैंक यू भाई, धन्यवाद।